हेलो दोस्तों आपका मेरे यूट्यूब चैनल मिस्टर डार्क माइंड में बहुत स्वागत है क्या आपका बजट 30,000 से लेकर 35,000 तक है और आप इस प्राइस रेंज में एक डीसेंट परफॉर्मेंस वाला लैप्टॉप परचिस करना चाहते हैं जिसमें आप अपना ओफिस आप इस वीडियो को अंत तक बिना स्किप किये देखना चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन लैप्टॉप के बारे में चलिए बात करते हैं सबसे पहले डेल के Inspiron 3505 लैप्टॉप के बारे में और डेल का यह लैप्टॉप 2021 में ही लॉंच हुआ है और Amazon पर इस laptop की rating भी काफी बढ़िया है और Dell के इस laptop में 15.6 inches का anti-glare coating वाला HD display देखने को मिल जाता है और आपको इसमें AMD का Athlon Gold 3150U processor मिलता है और इसमें 2.6 GHz की base clock speed से लेकर 3.3 GHz की maximum clock speed देखने को मिलती है और इसमें 4 GB की 2400 MHz की clock speed वाली single DDR4 RAM देखने को मिल जाती है जिसे आप 16 GB तक upgrade कर सकते है और इसमें 256 GB की NVMe M.2 SSD storage मिलती है जिससे इसका boot time भी काफी fast रहेगा और इसमें AMD का Radeon integrated graphics देखने को मिल जाता है और इस laptop में pre-installed Windows 10 Home देखने को मिल जाती है और वो भी lifetime free validity के साथ और इसी के साथ इसमें pre-installed Microsoft Office Home and Student 2019 देखने को मिलता है जिससे यह laptop office work के लिए भी काफी बढ़िया रहेगा और बैटरी में आपको 3 cells वाली 42 Watt की lithium आयन बैटरी देखने को मिलती है जिससे आपको इस laptop में 5-6 घंटों तक की battery life देखने को मिल जाएगी Wireless connectivity के बारे में बताओ तो हमें इसमें Wi-Fi 5 और Bluetooth 4.2 का support देखने को मिलता है और keyboard के बारे में बताओ तो इस laptop में full-size का non-backlit keyboard देखने को मिलता है और वो भी numeric keypad के साथ और इस laptop का weight सिर्फ 1.83 kg है और यह laptop black color में आता है और इस laptop की कीमत के बारे में बताओ तो इस laptop की कीमत है 3290 रुपे और वीडियो के description box में आपको इस laptop का link मिल जाएगा चलिए बात करते है इस list के second laptop के बारे में जो है Asus Vivobook 14 और यह laptop भी recently इंडिया में launched हुआ है और Asus के इस laptop में 14 inches का anti-glare coating वाला full HD display देखने को मिलता है और इसमें Intel का 10th generation का Core i3 processor देखने को मिल जाता है और इसमें 1.2 GHz की base clock speed से लेकर 3.4 GHz की maximum clock speed देखने को मिलती है और आपको इसमें 2 cause, 4 threads और 4 MB की cache memory देखने को मिल जाती है और इसमें 4 GB की 3200 MHz की clock speed वाली single DDR4 RAM दी गई है जिसे आप 12 GB तक upgrade कर सकते हैं और इसमें 1 TB की hard disk storage मिलती है और इसमें Intel का UHD integrated graphic card देखने को मिलेगा और आपको इस laptop में pre-installed Windows 10 Home देखने को मिल जाती है और वो भी lifetime free validity के साथ और बैटरी के बारे में बताओ तो Asus के इस laptop में 2 cells वाली 37 Watt की lithium-ion बैटरी देखने को मिल जाती है जिससे आपको इसमें 4 से 5 घंटों तक की battery life देखने को मिल जाएगी और wireless connectivity के बारे में बताओ तो इसमें Wi-Fi 5 और Bluetooth 4.1 का support देखने को मिलता है और keyboard के बारे में बताओ तो इस laptop में standard size का chocolate keyboard देखने को मिलता है और इस laptop का weight सिर्फ 1.6 kg है और यह laptop transparent silver color में आता है और इस laptop की कीमत के बारे में बताओ तो इस laptop की कीमत है 33,990 रुपे और वीडियो के description box में आपको इस laptop का link मिल जाएगा चलिए अब बात करते हैं Lenovo के V15 laptop के बारे में आपको Lenovo के इस laptop में 15.6 inches का anti-glare coating वाला full HD display देखने को मिलता है और इसमें AMD का Athlon Gold 3150U processor देखने को मिल जाता है और इसमें 2.4 GHz की base clock speed से लेकर 3.3 GHz की maximum clock speed देखने को मिल जाती है और आपको इसमें 2 cause और 4 MB की cache memory देखने को मिलती है और इसमें 4 GB की single DDR4 RAM देखने को मिल जाती है जिसे आप solar GB तक upgrade कर सकते है और इसमें 1 TB की HDD storage मिलती है और इसमें AMD का integrated graphic card देखने को मिलेगा और इसमें pre-installed Windows 10 home देखने को मिल जाती है और वो भी lifetime free validity के साथ और battery में आपको 3 cells वाली 37 Watt की lithium-ion battery देखने को मिल जाएगी और आपको इस laptop में 4 से 5 घंटों तक की battery life देखने को मिलती है wireless connectivity के बारे में बताओ तो हमें इसमें Wi-Fi 5 और Bluetooth 4.2 का support देखने को मिलता है और keyboard के बारे में बताओ तो इस laptop में full size का spill resistant keyboard देखने को मिलता है और भो भी numeric keypad के साथ और इस laptop में 1.5 Watt के dual Dolby audio speakers दिये गए है और speakers की audio quality काफी बढ़िया है और इसमें TPM 2.0 chip का support देखने को मिलेगा जिसकी help से आप अपनी files को password से encrypted रख सकेंगे और और यह laptop आएं gray color में आता है और इस laptop की कीमत के बारे में बताओ तो इस laptop की कीमत है 29,690 रुपे और वीडियो के description box में आपको इस laptop का link मिल जाएगा चलिए अब बात करते हैं इस list के fourth number के laptop के बारे में जो है HP का notebook PC 245G7 इस laptop में 14 inches का anti-glare coating वाला HD display देखने को मिलता है और इसमें AMD का Athlon 3050U processor देखने को मिल जाता है और इसमें 2.1 GHz की base clock speed से लेकर 3.2 GHz की maximum clock speed देखने को मिलती है और आपको इसमें 2 cause और 4 MB की cache memory देखने को मिलती है और इसमें 4 GB की single DDR4 RAM देखने को मिल जाती है जिसे आप 16 GB तक upgrade कर सकते है और इसमें 1 TB की HDD storage मिलती है और इसमें AMD का Radeon Vega 6 integrated graphics देखने को मिल जाता है और इसमें pre-installed Windows 10 home देखने को मिल जाती है और वो भी lifetime free validity के साथ और battery में आपको 3 cells वाली lithium ion battery देखने को मिल जाएगी जिससे आपको इसमें 4 से 5 खंटों तक की battery life देखने को मिलेगी और wireless connectivity के बारे में बताओ तो हमें इसमें Wi-Fi 5 और Bluetooth 4.2 का support देखने को मिलता है और keyboard के बारे में बताओ तो इस laptop में standard size का keyboard देखने को मिलता है और इस laptop में 720 megapixels वाला HD webcam देखने को मिलता है और वो भी integrated digital microphone के साथ camera की video quality काफी बढ़िया है और और यह laptop black color में आता है और वीडियो के description box में आपको इस laptop का link मिल जाएगा चलिए अब बात करते है इस list के आखरी 5 नंबर के laptop के बारे में जो है HP का 14SDQ3018TU इस laptop में 14 inches का anti-glare coating वाला HD display देखने को मिलता है और आपको इसमें Intel का Pentium Silver N6000 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है और इसमें 1.1 GHz की base clock speed से लेकर 3.3 GHz की maximum clock speed देखने को मिलती है और इसमें 4 cause और 4 MB cache memory देखने को मिलेगी और इसमें 8 GB की 2933 MHz की clock speed वाली DDR4 RAM दी गई है जिसे आप 16 GB तक upgrade कर सकते हैं और इस laptop में 256 GB की NVENI M.2 SSD storage दी गई है और आप इस laptop में storage को 512 GB तक expand कर सकते हैं और इसमें Intel का UHD 605 integrated graphics देखने को मिल जाता है और इसमें pre-installed Windows 10 Home देखने को मिल जाती है और वो भी lifetime free validity के साथ और इसमें आपको pre-installed Microsoft Office 2019 देखने को मिल जाएगा जिससे यह laptop office work के लिए भी काफी बढ़िया रहेगा और आपको इसमें Amazon Alexa का support भी देखने को मिलेगा और battery में आपको 3 cells वाली 41 Watt की lithium-ion battery देखने को मिल जाएगी और आपको इस laptop में 4 से 5 घंटों तक की battery life देखने को मिलती है और इसके साथ आपको 65 Watt का power adapter देखने को मिलेगा wireless connectivity के बारे में बताओ तो हमें इसमें Wi-Fi 5 और Bluetooth 4.2 का support देखने को मिलता है और keyboard के बारे में बताओ तो इस laptop में standard size का keyboard देखने को मिलता है और इस laptop में 720 megapixels वाला HD webcam देखने को मिलता है और वो भी integrated digital microphone के साथ camera की video quality काफी बढ़िया है और यह laptop black color में आता है और इस laptop की कीमत के बारे में बताओ तो इस laptop की कीमत है 32,500 रुपे और वीडियो के description box में आपको इस laptop का link मिल जाएगा तो यह थे दोस्तों top 5 best laptops 30,000 की price range में जिनको आप Amazon से purchase कर सकते हैं और यह laptops office work, online classes या basic home use के लिए काफी बहतरीन है और आप इन में casual gaming भी कर सकते हैं जैसे GTA 3 और Asphalt 9 और वीडियो के description में आपको इन सभी laptops के link मिल जाएंगे आप Amazon पर जाकर इन laptops को चेक कर सकते हैं यदि आप इन laptops की payment credit card या debit card से करते हैं तो आपको 5-10% तक का discount मिल सकता हैं और इसके साथ में इन laptops पर अभी कई सारे offers भी चल रहे हैं और आप इन laptops को AMI पर भी खरीच सकते हैं उमीद करता हूँ कि आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई है तो इसे like and share कीजिएगा और मेरे चैनल को भी subscribe कीजिएगा